Space science and technology awareness training programme 2024, it means start 2024, जो कि ISRO द्वारा एक फ्री ऑनलाइन मोड पे कोर्स लॉन्च कर दिया गया है, जिसके बारे में हमने पिछले वाले वीडियो में अच्छे से डिटेल से बात की थी कि कौन-कौन से स्टूडेंट इस कोर्स में एनरोल हो सकते हैं, किस प्रकार से आपका सिलेक्शन होगा, किस प्रकार से आपका मिनिमम और मैक्सिमम क्राइटेरिया होगा, राइट, किस प्रकार से आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, राइट। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर जो स्टूडेंट एलिजिबल है और जो स्टूडेंट इस कोर्स में एनरोल होने के लिए इंटरेस्ट रखते हैं वो किस प्रकार से अपना रजिस्ट्रेशन जो है कंप्लीट कर सकते हैं, राइट। और चूँकि आज 8 अप्रैल है तो मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि 8 अप्रैल से इसमें स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने वाले हैं। तो चूँकि आज 8 अप्रैल है, इसका मतलब आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। जो जो कैंडिडेट, जो जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कीजिएगा, राइट। तो चलिए आपको वीडियो के माध्यम से बताता हूं कि आप अपना रजिस्ट्रेशन इस प्रोग्राम में किस प्रकार से कर सकते हो, राइट। एक और इम्पोर्टेंट चीज़, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है, अच्छा लगता है, do share, like and subscribe my channel, right. तो चलिए आपको बताता हूँ। सबसे पहले रजिस्टर करने के लिए आपको गूगल पे सर्च करना होगा antriksh jigyasa registration, राइट। जैसे आप सर्च करते हो आपके सामने अलग-अलग लिंक के साथ में एक वेब पेज ओपन होगा, जिसमें आपको मैं हाईलाइट करके जो लिंक बता रहा हूँ इस लिंक पे आपको करना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करते हो आप जो है ISRO, Indian space research organisation के जो मेन पोर्टल है उसके ऊपर आप पहुंच जाओगे। वहां पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ट्रेनिंग एंड वर्कशॉप, राइट। इस ऑप्शन पे जैसे आप कर्सर लेके जाते हो या क्लिक करते हो वहां पे आपको एक, एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टार्ट, इसके ऊपर आपको करना है क्लिक और लीजिए आपका मेन जो है जिज्ञासा पोर्टल ओपन हो चुका है। इस पोर्टल के बारे में हमने अच्छे से उस वीडियो में डिटेल से बात की थी। वैसे ये हाईलाइट आप देख सकते हो, start on 8 April 2024 and ends on 12 April 2024। मैं एक आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, जो भी स्टूडेंट या जो भी पर्सन इंटरेस्ट रखता है इस कोर्स में एनरोल होने के लिए, वो जल्द से जल्द अपना जो है इसमें एनरोलमेंट कंप्लीट कीजिए, अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कीजिए, राइट। चूँकि ये वीडियो मैं 8 अप्रैल को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और हो सकता है कि अभी जैसे लेट नाइट भी हो गई है, राइट, तो ये 9 अप्रैल को मैं अपलोड करूँ, राइट। तो आप जल्द से जल्द इसका रजिस्ट्रेशन आप कंप्लीट कर दीजिएगा, राइट। जैसा कि मैंने उस वीडियो में बताया था अलग अलग कैटेगरी वाइज इसमें स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन होंगे, तो मैं आपको कैटेगरी 1 स्टूडेंट वाले रजिस्ट्रेशन करके बता रहा हूँ, ठीक है। आप ये लिंक देख पा रहे होंगे, इस लिंक पे आपको करना है क्लिक। अब आप सोच होंगे सर हमको कैसे पता चलेगा कि हमको कौन सी लिंक के थ्रू करना है, तो मैं वापस एक बार रिपीट करूंगा कि प्लीज़ आप पहले उस वीडियो को आप कंप्लीटली देख के इस वीडियो देख के आए, फिर उस वीडियो के बारे में इस वीडियो के बारे में आप बात करें, राइट। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपना फुल नेम जो कि आपकी टेंथ की मार्कशीट में है, आप अपना ईमेल एड्रेस, आप अपना कंफर्म ईमेल एड्रेस और यहाँ पे पासवर्ड डाल सकते हो। चूँकि ये चीज़ मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ तो मैं आपको थोड़ा आगे बताता हूँ।
आपको वापस रीटाइप पासवर्ड करने हैं और जो आपको कैप्चा दिया गया वो करना है, राइट। और फिर उसके बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है रजिस्टर पर। जैसे आप रजिस्टर पर क्लिक करते हो, आपकी ईमेल आईडी पर आपको एक मेल प्राप्त होगा। उस मेल में आपको एक एक्टिवेशन लिंक होगी। उस लिंक पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका अकाउंट जो है वो एक्टिव हो जाएगा और जो लिंक है वो एक्सपायर हो जाएगी और ये नोटिफिकेशन आपको पॉपअप करके बोल्ड आपके फॉन्ट में आपको अपने डिस्प्ले पे देखने को मिलेगा, राइट। उसके बाद में आप जो है रजिस्टर, आपको जो है ईमेल आईडी और पासवर्ड मिल चुके होंगे। आप ऑलरेडी रजिस्टर पे क्लिक कर सकते हो और आप अपना जो है यहाँ से ईमेल एड्रेस, जैसे कि मैं आप देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ पे डाल दिया है, और आप अपना जो है पासवर्ड जो है यहाँ पे डाल सकते हो, राइट, जो कि मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, ठीक है। और आपके डिस्प्ले पे जो आपको कैप्चा जो है सिक्योरिटी कोड जो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, उस सिक्योरिटी कोड को आप अच्छे से टाइप कर लीजिएगा। और यहाँ पे आप एक लॉगिन का ऑप्शन देख पा रहे होंगे, ठीक है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे उसके बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक वेब पेज ओपन हो जाएगा जो कि कोर्स डिटेल के रिगार्डिंग है, राइट, जिसमें लिखा हुआ होगा dear participant, you can now apply for multiple online course in IIRS, the restriction of maximum four course in a year is removed, right. अब देखो मेन पॉइंट यहाँ पे दो पॉइंट यहाँ पे आपको दिए गए हैं, एक तो है कोर्स का नेम और एक आपका है मोड ऑफ registration. Course का नेम तो वही है जो आपकी थीम थी, exploration of the solar system. इसमें आपको मोर देन वन ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे, ओनली एक कोर्स का नेम आपको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इंडिविजुअल registration है और एक है registration through ISRO nodal centre. वैसे ये ISRO नोडल सेंटर और इंडिविजुअल क्या है उस वीडियो में मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, तो मुझे इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। अब मैं इंडिविजुअल registration के थ्रू यहाँ पे रजिस्टर करना चाहूँगा, तो मैंने इंडिविजुअल registration पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे आपको जो देख रहे हैं, वैसे ये मैंडेटरी नहीं है, बट इस ऑप्शन में आपको ये लिखना है कि ये कोर्स आपके करियर में किस प्रकार से हेल्पफुल हो सकता है, राइट। आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद में आपको करना है नेक्स्ट। जैसे आप नेक्स्ट करते हो तो नेक्स्ट आपको जो है आपकी पर्सनल डिटेल जो है उसको लेकर के एक आपके सामने वेब पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो जिसमें आपका सैल्यूटेशन, ठीक है, मिस्टर वगैरह आप क्या लगाते हो आपके नेम के आगे, तो आपका फुल नेम, आपका फादर नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका नेशनलिटी, मोबाइल नंबर, आपकी सिटी, आपकी कंट्री, आपका स्टेट, आपके पिन कोड, ठीक है, ये सारी डिटेल फिल करने के बाद में आप कर सकते हो सेव एंड कंटिन्यू, राइट। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, आपके सामने कुछ एजुकेशन डिटेल को लेकर के वेब पेज फिर से ओपन होगा, जिसमें आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, राइट, जिसमें आपको मेजर सब्जेक्ट और बोर्ड, इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी, आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन कंप्लीट की है और कौन से ईयर में पास की है, ये आपका डिटेल जो है इसमें आपको फिल करनी होगी और एज सिमिलर आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, नेक्स्ट आपके एक वेब पेज ओपन होगा जो कि प्रोफेशनल या डॉक्यूमेंट डिटेल को लेकर के होगा, जिसमें आपको एम्प्लॉयमेंट स्टेटस के बारे में पूछेगा, आप स्टूडेंट हो, वर्किंग प्रोफेशनल हो या सेल्फ एम्प्लॉय हो या आप कोई फॉरेन स्टूडेंट हो जो कि इंडियन यूनिवर्सिटी में स्टडी कर रहे हो। तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट पे क्लिक करता हूँ। चूज़ क्वालिफिकेशन, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, तो मैं यहाँ पे आप जो आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है आपको वहाँ पे चूज़ करना है। आप अपना फ़ोटो यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, राइट। आपका फ़ोटो जो है वो आपके 500 के बी हाफ है ना, 500 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, राइट। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे फ़ोटो चूज़ कर लेता हूँ। लीजिए अपना फ़ोटो चूज़ कर दिया है। फिर नेक्स्ट आप ऑप्शन देखोगे आइडेंटिफिकेशन प्रूफ। यहाँ पे अपना आइडेंटिफिकेशन प्रूफ जो है पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है या गवर्नमेंट एम्प्लॉय आईडी है या कोई अदर है, जो भी हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। और जो सिलेक्ट किया है उसका आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो कि जेपीईजी या पीएनजी या जेपीजी फाइल में आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा, राइट। तो चलिए इसको मैं अपलोड कर लेता हूँ। लीजिए मैंने अपलोड कर दिया है। आप चाहो तो अपने आधार कार्ड नंबर यहाँ पे टाइप कर सकते हो, अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हो, राइट। और आपको नेक्स्ट करना है सेव एंड कंटिन्यू। जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हो आपको अपना रजिस्ट्रेशन जो है उसका पूरा फॉर्म का जो पूरा प्रीव्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे मेरा नेम, फादर, हस्बैंड या पेरेंट्स के क्या नेम है, date of birth, gender, nationality, mode of registration, mode of registration और नोडल सेंटर जो कि मैंने इंडिविजुअल किया है, course name, mobile number, country, state, city, pin code, ठीक है, क्वालिफिकेशन, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस और चूज क्वालिफिकेशन, ठीक है, आइडेंटिफिकेशन प्रूफ, मतलब जो जो आपने अभी जितने भी स्टेप्स में जो जो डाटा फिल किया था वो सारा डाटा जो वो सारी डिटेल जो है आपको इस प्रीव्यू के फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएगा। और फिर लास्ट में आपको ये ऑप्शन दिख रहा होगा अप्लाई का, आपको यहाँ पे अप्लाई पे करना होगा क्लिक। जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करोगे, are you sure you would not be able to revert this, मतलब आप वापस इसको जो है एडिट वगैरह नहीं कर सकते। तो आपको अच्छे से मोबाइल नंबर जो आपने मेंशन कर रखे हैं, आपने जो अपनी ईमेल आईडी डाल रखी है उसको अच्छे से आपको चेक करके आपको अपना फादर नेम, आपका खुद का नेम वगैरह सारे डिटेल जो है एक बार रीचेक कर लेना, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको करना है यहाँ पे ओके। तो चलिए ओके करते हैं। ओके करने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक वेब पेज ओपन होगा जिसमें आपको प्रोसेसिंग करके एक नोटिफिकेशन होगा। लास्ट में आपको मिल जाएगा कॉन्ग्रेचुलेशन डियर, आपका नेम यहाँ पे लिखा हुआ होगा, your application is successful submitted for further coming ISRO outreach program, ठीक है। Note your registration number is 2024, I mean जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है मेरे वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। Use this registration number for a future communication, right. और जो भी कोर्स है उसकी आपको डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, राइट। और आप चाहो तो इस ऑप्शन प्रिंट दिस पेज के थ्रू आप इसका प्रिंट भी लेआउट भी ले सकते हो। और भी जो भी इस कोर्स के रेस्पेक्ट में, इस कोर्स के रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो सारी आपको आपके रजिस्टर्ड ईमेल के थ्रू isro द्वारा भेज दी जाएगी। तो आपको बार-बार आपके ईमेल एड्रेस का, ईमेल एड्रेस पर isro के मेल जो है वो चेक करते रहना है और साइट से भी कांटेक्ट में आपको टच में रहना है, राइट। तो चलिए ये पूरा वीडियो था आपको कि आप किस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट कर सकते हो इन start 2024 प्रोग्राम जो कि isro द्वारा फ्री में लॉन्च है। आप देख सकते हो यहाँ पे किसी प्रकार की कोई फी के बारे में ऑप्शन नहीं था। आई होप सो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा, इंपॉर्टेंट रहा होगा। अगर ऐसा है तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और ऐसे ही वैकेंसीज के वीडियोस के लिए, राइट। और आप, आप अपने फ्रेंड से भी शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।